। । । । । । । । । अधिराम य् आ अरे अचारे जी, उच्छी, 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 क्या कर रहे हैं आप, मेरे चरन क्यों चो रहे हैं, उस सेट को जेतिश बताने की बज़ाए, तुम्हारे चरन चुणा बहुत पुनीत है, क्यों, क्या हुआ चारे जी? क्या बताऊं रामा इस अवस्था में ये दुर्दशा भी देखनी थी पर हुआ क्या उस धनंजय सेट ने स्वहम बुलाकर मुझे अपना भविश और आयू जानने की प्रार्थना की कुम्भ, मीन, मेश, व्रिशभ, मिथुन, कर्क, सिंग, केंद्र में सूर्य है ये जवान आपकी आयू तो इतनी है कि आपके जीवन में ही आपके सारे परिवार की मृत्ति होगी क्या कहा? मेरे जीवन में ही मेरे सारे परिवार की मृत्ति होगी आप तो बड़े भाग्यवान है ऐसे ग्राह बहुत कम मिलते हैं बस बस चुपना हो इससे कहीं बड़े सौभाग्य की बाद ये है मेरे सौभाग्य की बाद चोड़ो आप अपने दुर भाग के की सोचो दनिया जी मालिक अरे आप मेरी बाद जोट्षी के बच्चे को बहर भेट दो अरे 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 जोटा गांगी मुट कहीं का जोट्षी बना है अब बता इसमें मेरा क्या दोश है जो है वही तो बताऊंगा आप तो आपने ठीकी कही आचारे जी है न पर बड़ा कटू सत्य इतनी कठोरता से कह दिया पर और कैसे कहता है आचारे जी आज आप बीदबल के चपूतरे के नीचे फेस पदल कर बैठ जाए पर क्यों ये धनांचे सेट आपके पास फिर अपना भविश्य पूछने आएग राम भजो ना रख में जाये ये सेट आप तो मुझे उससे डर लगने लगा है अब जैसी आपकी इच्छा अचारे जी मैं तो आपको ये समझा रहा हूं कि कौन्शी बात किस समय किस तरह से कहने चाहिए पर मैं उससे कहूंगा क्या अच्छा बहुत अच्छा और सुन जी आज के बाद ये बेइमान कभी दर्वाजा तो क्या जो ये गली में भी दिखाई बड़े तो तो क्या करूं मालिक इतना मारना इतना मारना इतना मारना है सेट जी ओ रहाम कृष्ण आओ कैसे हो आओ यहां बैठो आँ तो ठीक हूं सेट जी पर आप इतने तम तमाय हुए क्यों बैठे हैं और क्या करूं बड़ा आया जोतिशी कहीं का पिछले 20 सालों से हमें मूर्ख बना रहा है आता जात कुछ नहीं है जोतिशी बना है तो आप किसी अच्छे जोतिशी को क्यों नहीं दिखाते हैं घर में पता नहीं क्या हो गया है कि सभी लोग बीमार हैं हमने सोचा कोई ग्रह खराब हो तो शांती करवा ले पर कहां मिलते हैं अच्छे जोत्शी आजकर रामकृष्ण वैसे म मैं एक बहुत बड़े जोत्शी को जानता तो हूँ पर वो इतनी आसानी से किसी को कुछ बताते नहीं सच्छ मुझे वहां ले चलो रामा ना सेच्छी वो बहुत कुछ सेवाले हैं अगर वो मान जाएं तो जो भी बता दें समझो गुरु ब्रहस्पती ने बता दिया सच् जो दें तो सब के हो जाता है पर वो मिलेंगे कहां पीपल के चबूत्रे पर बैठते हैं अभी वो मिलेंगे वहां पर अब यह तु पता नहीं सेच्छी पर देख लें यदि आपका भाग्य अच्छा हुआ तो शाहिद कुछ बता भी दिया बहुत अच्छा किया बता दिय बैठे बैठे सुवेरे से कमर टेड़ी हो गई कहा पसा दिया ये रामा ने इतनी रात हो गई अब कौन आएगा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि स्वामी जी कि समस्कार हम बहुत परेशान हैं तो मैं क्या करूं यहां से सुनिये हम बहुत आशा लेकर आए हैं किसने कहा था आशा अच्छा को सवामी जी सवामी जी बस हमारे एक प्रश्न का खरपा करके उत्तर दे दिजिए मैं रात में किसी प्रश्न का उत्तर नहीं देता जाओ यहां से तो फिर हम राद बर यहीं बैठते हैं तुम बहुत हटी मालूम होते हो, लाओ कुंडली लीजिए तीन साल पहले तुमारे पिता की मृत्य हुई स्वामी जी हुई थी हा दो महीने पहले तुमारे पुत्र का विवा हुआ स्वामी जी हुआ था शुक्र में शनी की वक्रदिश्की और मंगल नीच तुमारे परिवार में साथ लोग बिमार पड़े हैं हाँ स्वामी जी मेरे सिवा सब के सब पड़े हैं वीच में मत बोलो परन तु तुम क्यूं चिंते थो तुम तो दीर गायू हो है सच है स्वामी जी और मेरे परिवार वाले उनकी भी आयू लंबी है पर आपसे एक दो वर्ष कम बढ़ स्वामी जी तो मैं सव वर्ष तक जियूंगा ना कहा तो तुम दीर गायू हो तुम्हारी आयू तो तुम्हारे परिवार के सारे सदस्यों से दो वर्ष अधिक है और कुछ पूछना है बस स्वामी जी अब और कुछ नहीं पूछना आज सबेले एक मूर्ख ढोंगी जूटा जोतिशी आया था वो कहता था मेरा सारा परिवार मेरे सामने ही मर जाएगा स्वामी जी किस स्विकार कीजिए प्रणाम स्वामी जी कल्यान हो अहां कल्यान भूर रामा बेटा मेरे लिए तो ये सब चमतकार जैसा हुआ अरे नहीं नहीं आचारे जी ये सब तो आपका है उठा लेजे राम क्रिश्न तुम अपना जीवन इस गाउं में क्यों विर्थ कर रहे हैं तुम्हारे जैसे बुद्धिमान को तो राजदरवार में होना चाहिए रामा की मा रामा को आज्या दे दो अरे इसके मस्तक में तो राज योग है ये तुम्हारा ही नहीं इस तैनाली का नाम भी उज्वल करेगा अचारे जी अब मैं कौन होती हुई से रोकने वाली मैंने अपना कर्तव ये पूरा किया अब अब जहां का अंजल इसके भागे में होगा वहीं जाएगा सच अमा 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 मैं मैं चला जाओं विजे ना गया बेटे हां कहते चाती पड़ती है ना कहकर तेरा भविश्य नहीं खराब करूँगी जाओ बेटे जाओ सीता बहूँ जी सीता चलो विचे नगर चलते हैं चलिंगी हाँ अभी इसी वक्त अभी इसी वक्त ऐसे ही हाँ माँ जीते लोग भगवान करे तुम इतने बड़े हो जाओ इतने ऊचे हो जाओ कि जाओ से मैं भी तुम्हें दिखाई ना पड़ू जाओ रामा बेटा मुसिप्तों से कभी घबराना नहीं मैं नहीं तो क्या भगवान हमेशा तुमारे साथ रहेगा हाँ माँ चाओ बेटा आओ मेरे रामा का खाल रखना जी माँ हुआ अन्वा हुआ प्रका वाओू हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है कि अर्फ लुट वुट। हुए हुए करना नहीं करना उजा करना पिर्फ करना दो को कर दो कर दो पुछ जो दो कर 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 दो आम्रों में दीन टना दॉब्ल खशाल今 सान्ा तरह हुआ में समगार Sus अभा घला एफ हुआничेs बहुत अच्छी लेग रही है ठीक है लगता है महारानी जी आज कहीं बाहर जा रही है जो करने हो के पहरा देना समझे है जी सुना साना पती जी ने क्या कहा प्रयास करते हैं लेकिन ये लोग अंदर जाने नहीं देंगे देख ले ना ठीक है ठीक है क्या बत है तुम लोग खिरा गए है जाने देजे ना कहा जाने लोगों से पूरे जम्दूत है जम्दूत करते है करते है तुम्हे रखाए कि मैं नहीं चलो तुम कुछ भी कहो सीता पर एक बार तुम्हें दर्वार के अंदर अवश्य जाओंगा आप जाओगी कैसे? क्यों? फरोसा नहीं है मुझ पर? बात फरोसी की नहीं है नई जगा, नई लोग, उपर से यंदूर जैसे पहरेदार उन्हें देखते ही डर लगता है सीता पहरेदारों के डर से परदेश में हाथ पर हाथ थरके तो बैठा नहीं रहूंगा मैं कर्मन्ये पाठिकारस पे मां फलेशू का दाचना मैंने तो सुना था कि राजा की पहरेदार बहुत निर्दई, करतेवे निष्ट और इमानदार होते हैं उनसे बचकर जाना तो असंभव होता है नहीं, नहीं, कुछ भी असंभव नहीं होता सीता और एक बात बताओं अगर किसी कोई निष्चे हो जाए कि उसकी चोरी खुलेगी नहीं तो हर कोई चोर होना चाहेगा इमानदार प्रणाम राजगुरुजी शुब आज शिर्वागे क्या बात है आज राजदरबार नहीं आएंगे कुछ काम है, थोड़ी देर में आएंगे अच्छा नमस्कार प्रणाम प्रणाम राजगुरुजी राजगुरुजी प्रणाम नहीं पैचाना हाँ, पैचानेंगे भी कैसे कितने दिनों बाद जो मिलने का संयोग हुआ है कहीं बाहर गय थे आप पहले अपना परचे भी तो दीजिए आप हैं कौन आए, चलिए मैं, मैं रामकृष्न हूँ कौन रामकृष्न रामकृष्न तेनाली वाला हम तेनाली में मिले थे न तेनाली नहीं तो तो शुल्लेपूर में मिले होंगे नहीं शुल्लेपूर नहीं तो फिर तो फिर रंगापूर में मिले होंगे आये रंगापूर नहीं जी याद आया हम सुल्लेपूर में मिले थे तुम जिन गाओं के नाम ले रहे हो वहाँ जाना तो दूर मैंने उनका नाम तक नहीं सुना चलिए अंदर चलते हैं ऐसा कैसे हो सकता है पर मैंने अवश्य आपको कहीं देखा है बस जगा का नाम ठीक से जगा का नाम ठीक से याद नहीं आ रहा है कहीं आप भी तो नहीं भूल रहे है मेरी स्मर्ण शक्ती बहुत अच्छी है समझे जी आप तो गुसा हो गए पर मैं सच कह रहा हूं मैंने पहले आपको देखा है हाँ हो सकता है वैसे दो साल पहले बामनी के सुल्तान ने हमें कैद कर लिया था क्या तुम भी उसी कैद में थे जी आप पहले भी भूल कर रहे थे अभी भूल कर रहे हैं क्या भूल कर रहा हूं जी मैं कैद में नहीं था मैं तो सुल्तान का शाकाहारी रसोया था तुमने मुझे मूर समझ रखा है मैं कभी भी कहीं भी किसी भी कैद में नहीं रहा तो मैं भी कभी किसी का रसोईया नहीं रहा पर तुम जूट क्यों बोले जी जूट तो पहले आप बोले मैं तो बस आपके पच्चिन्नों पर चल रहा था मैं तुम जैसे बावले के साथ बात करके अपना समय नस करना नहीं चाहता लेकिन मैं करना चाहता हूँ तुम जाओ नर्क में क्या हो राज गुरू जी कैसे कैसे लोग दर्बार में आ जाते हैं मैं राज गुरू जी तुम जुट बोल रहे हो राज गुरू तुमें जानते भी नहीं है जी यह तो दुर्भाग्य है मेरा मैंने तो सोचा था कि महराज को अपने कर्टब दिखा कर जो भी ना मुझे मिलेगा उसे आपस में बांट लेंगे पर आप लोग अंदर जाने ही नहीं देते यदी आप लोग नहीं चाहते तो इसमें आपकी हानी है मुझे कर यह क्या कह राथा इनाम बांट कर काने की बात ऐसे कुछ कह रहा था इदर आ इदर आ क्या बोला था मैं कह रहा था कि जो भी इनाम मुझे राजा से मिलेगा उसे मिलकर आपस में बांट लेंगे अच्छा ठीक है तुम अंदर जा सकते हो येकिन सुनो तुम्हें जो भी अंदर मिले उसमें से आदा मुझे देना पड़ेगा याद है? जी, मैं फिर वचन देता हूँ इनाम बांट कर क्या तुम अकेले खाओगे? और मैं मित्टी खाओँगा है अरे भाई जग्रा क्यों करते हो? मुझे राजा से चोपे इनाम मिलेगा मैं आदा तुम दोनों को दे दूँगा तुम आपस में बाट लेना आप अंदर जाए है शिरिमान जी ये आदमी ता लाल्ची है जाहिए अंदर जाहिए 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 याद रखेगा जी जी, याद है तुमे दर क्या कर रहे हो? अपनी जेगा बढ़ जाकर पेड़ा दो जाओ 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 तनननस तननना नान माहाए manufacturers रुरुरुरु डUn्हों पर्पशों कर दो दो लो ओो कर दो कि अ